नमस्कार दर्शकों, YouTube के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। मैं आज आपके सम्मुख उपस्थित हुई हूँ मेष लग्न में व्यापार व business करने का योग। ऐसे जातक जिनका मेष लगन है और वो नौकरी करने में इंटरेस्टेड नहीं है और उनका मानस होता है बार बार कि वो व्यापार करें या business करें, तो उनके लिए मैंने ये वीडियो बनाया है कि अगर आपका मेष लगन है तो आप अपनी कुंडली में क्या देखेंगे जिसके आधार पर आप निर्णय लेंगे कि आपको व्यापार करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। वैसे किसी की भी कुंडली में अगर हम देखना चाहें कि व्यापार करने के लिए उसकी कुंडली उपयुक्त है कि नहीं, तो हमें सबसे पहले उसका धन भाव देखना चाहिए, उसके बाद उसका लाभ भाव देखना चाहिए, लग्नेश की पोजीशन देखनी चाहिए, लग्नेश किस जगह पर बैठा हुआ है, लग्नेश का क्या दशम भाव से संबंध बन रहा है, दशम भाव का किसी भी तरीके से बुध से संबंध बन रहा है, उसके भाग्य भाव की पोजीशन कैसी है। अगर आपकी कुंडली में लग्नेश की पोजीशन अच्छी है तो आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी, हेल्थ अच्छी रहेगी तो आपकी सोच पॉजिटिव होगी, आपके डिसीजन सही होंगे। और आपके भाग्य भाव की पोजीशन अच्छी है, भाग्य अच्छी जगह बैठा है तो आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा और आप व्यापार में जोखिम भी उठा सकते हो। इसके साथ ही अगर आपके दशम भाव से बुध का संबंध बनता है तो बुध जो है व्यापार व वाणिज्य का कारक है। अगर वो आपके दशम भाव से संबंध बनाता है तो आपके द्वारा business सही ढंग से किया जाएगा और आपको business में सफलता भी मिलेगी। तो आज हम विचार करते हैं कि अगर आपकी मेष लगन की कुंडली है तो उसके आधार पे आपकी कुंडली में किस तरह के हम देखेंगे कि व्यापार या business या अपना कोई नया शोरूम या अपनी कोई दुकान खोलने के लिए आपको किस तरह का योग देखना चाहिए। तो आपके सम्मुख है ये मेष लगन की कुंडली। मेष राशि एक नंबर की राशि लगन में है और साथ ही वृषभ राशि जो है उसमें गुरु बैठा हुआ है। मिथुन राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, कन्या राशि, तुला राशि में केतु, वृश्चिक राशि, धनु राशि में शनि, मकर राशि में मंगल व बुध, इसमें मंगल जो है अपनी उच्च राशि मकर में है, और कुंभ राशि जिसमें सूर्य, शुक्र व चंद्र और द्वादश भाव में जो है मीन राशि है। अब हम देखें अगर ये जातक हमारे पास ये प्रश्न लेकर आए कि क्या मैं व्यापार कर सकता हूँ, तो सबसे पहले हम इसका देखेंगे धन भाव। धन भाव की पोजीशन क्या है। धन भाव का देखेंगे सबसे पहले स्वामी का बैठा है तो धन भाव का स्वामी क्या है, वृषभ राशि, स्वामी हुआ शुक्र। तो देखिए धन भाव का स्वामी शुक्र जाके बैठा है कुंभ राशि में एकादश भाव में, यानी लाभ भाव। धन भाव से तो अपन संपत्ति का विचार करते हैं कि कितना धन होगा हमारे पास, और लाभ भाव से विचार करते हैं कि कितनी आय लगातार होगी हमारे पास। तो जब धनेश और लाभेश का संबंध आपकी कुंडली में किसी भी तरीके से बन जाता है तो वो धन का बड़ा उत्तम योग होता है। तो यहाँ पर देखिए कि धन भाव का स्वामी शुक्र जाकर लाभ भाव में बैठ गया कुंभ राशि में, और शुक्र बैठा है कुंभ राशि यानी शनि की राशि, और शनि की राशि में शुक्र जो है मित्र क्षेत्रीय होता है। तो मित्र क्षेत्रीय में राशि में जो ग्रह अपना बहुत अच्छा फल देते हैं। ये तो हुआ धन भाव के स्वामी की दृष्टि। अब आप देखिए लाभ भाव का स्वामी शनि का बैठा है, लाभ भाव का स्वामी शनि भाग्य भाव में बैठा है। अब उसकी तीसरी दृष्टि अपने ही लाभ भाव पर हो रही है, एक दो तीन। लाभ भाव के स्वामी की दृष्टि अपने ही लाभ भाव पर हो रही है, यानी कितनी बढ़िया अपॉर्चुनिटी है कि लाभेश खुद लाभ भाव को देख रहा है और जब उस लाभेश अपने लाभ भाव को देख रहा है तो वहां पर जो है धनेश भी बैठा हुआ है, यानी धन के लिए इससे उत्तम पोजीशन नहीं हो सकती। साथ ही लाभेश की दृष्टि देखिए कहाँ कहाँ है। लाभेश की दृष्टि लाभ भाव पर भी है, आपके पराक्रम भाव पर भी है और आपकी कन्या राशि पर भी है। कन्या राशि जिसका स्वामी होता है बुध, यानी लाभेश का संबंध आपकी कन्या राशि से भी दृष्टि के अकॉर्डिंग बन रहा है। जहाँ पे भी कन्या राशि आपके मिथुन राशि पराक्रम भाव में है और कन्या राशि आपके प्रतिस्पर्धा के भाव में है, जहाँ पे आप प्रतियोगिता का सामना करते हैं। इस प्रकार से जातक, इस प्रकार का जातक जिसका लाभेश मिथुन से, मिथुन राशि से भी संबंध बना रहा है, कन्या राशि से भी संबंध बना रहा है, ऐसा जातक निश्चित तौर पे अपना अच्छा बिजनेसमैन होगा। अब ये तो हमने देख लिया कि धन भाव की पोजीशन अच्छी है, लाभ भाव की पोजीशन अच्छी है। लग्नेश कहाँ बैठा है? देखिए लग्नेश खुद उचका होकर दशम भाव में बैठा है। मैंने लिखा हुआ है कि ज्योतिष में सिद्धांत है कि अगर लग्नेश दशम भाव में हो तो जातक व्यापारी होता है। व्यापार करने का एक बहुत बड़ा योग है कि आपकी कुंडली में लग्नेश जो है दशम भाव में बैठा हो, या तो लग्नेश दशम भाव में उचका होकर बैठा है अपनी मकर राशि में। साथ ही दूसरा योग है कि अगर आपकी कुंडली में दशम भाव में बुध बैठा हुआ है तो भी आप बहुत अच्छे व्यापारी बनेंगे। तो देखिए इस कुंडली में दोनों योग फलित हो रहे हैं कि लग्नेश दशम भाव में हो अथवा बुध दशमस्थ हो तो जातक व्यापारी होता है। ये दोनों ही योग, योग इस कुंडली में घटित हुए हैं। अब साथ ही देखिए इसके धन भाव में कौन जाके बैठा है? गुरु। गुरु क्या है? भाग्येश और द्वादेश, यानी भाग्य भाव का स्वामी जो जाके आपका धन भाव में बैठ गया। यानी भाग्य भाव की कितनी उत्तम पोजीशन है कि त्रिकोण में भाग्य भाव की राशि है और उसका स्वामी जाकर आपके धन भाव में बैठ गया। और फिर उसकी दृष्टि देखिए, एक दो तीन, एक दो तीन चार पांच, एक तो दृष्टि उसकी कन्या राशि पर, एक वृश्चिक राशि पर और एक आपकी दशम भाव में मकर राशि पर। यानी गुरु जो है बुध पे दृष्टि डाल रहा है, यानी जो आपका भाग्येश है उसका संबंध भी आपके बुध से बन रहा है और भाग्येश की दृष्टि आपके लग्नेश मंगल पर भी है। ये योग भी जो है इस तरीके का योग, जो कहते हैं कि देवगुरु बृहस्पति की जो कृपा दृष्टि ऐसी होती है कि जहां भी कुंडली में देवगुरु बृहस्पति की एक दृष्टि भी पड़ जाती है तो वो अमृत दृष्टि कहलाती है। तो देखिए आपके जो शत्रुओं से लड़ने का भाव, प्रतियोगिता का भाव है, उसमें देवगुरु बृहस्पति की स्थिति पड़ गई, आपके कष्टों और विपत्तियों से सामना करने वाले भाव में पड़ गई और आपके दशम भाव पर पड़ गई। इसलिए मैंने लिखा है कि भाग्येश व भोगेश गुरु का द्वितीय भाव में बैठकर दशम भाव को देखना भी कार्य क्षेत्र में सफलता व आर्थिक उन्नति का परिचायक है। इसके साथ ही लाभेश शनि भाग्य भाव में बैठकर लाभ स्थान को देखता है और साथ ही लाभ स्थान पे देखिए तीन ग्रह बैठे हैं। कैसे? एक तो आपका पंचमेश बैठा है सूर्य, यानी आपकी विद्या बुद्धि, यानी आप अपना दिमाग कितना है आपका, यानी आपकी इस कुंडली में स्थिति है कि विद्या बुद्धि का स्वामी लाभ भाव में बैठा है कि आप अपना दिमाग बेहतरीन ढंग से इस्तेमाल करेंगे और वो अपने ही भाव को देख रहा है, सूर्य अपने ही भाव को देख रहा है। साथ ही चतुर्थेश भाव, यानी जीवन में सुख कितना मिलेगा, और यहाँ पे एक संकेत ये भी है कि जीवन में जब चौथे भाव से संबंधित चीजों का भी आपको सुख मिल सकता है, उस सुख भाव का स्वामी भी आपके लाभ भाव में बैठा है। कहते हैं कि लाभ भाव में एक ग्रह हो तो बहुत अच्छी पोजीशन होती है, तो लाभ भाव में तीन ग्रह बैठे हैं, जिनमें से एक त्रिकोण का स्वामी है, एक केंद्र का स्वामी है और एक धन भाव का स्वामी है। इस प्रकार लाभ भाव बहुत मजबूती में बना हुआ है। यानी आप देखिए धन भाव में भी एक ग्रह बैठा है और लाभ भाव में भी तीन ग्रह बैठे हैं, यानी इस कुंडली में धन और लाभ भाव से चार ग्रहों का संबंध बन रहा है। लगन पर लग्नेश की दृष्टि है, बहुत बड़ा राजयोग। मैंने कल भी आपको एक वीडियो में बताया था कि जब लगन लग्नेश को देखता है उससे बड़ा राजयोग लाइफ में कोई नहीं होता। यानी राजयोग देखिए कि लग्नेश दशमस्थ हो गया, मकर राशि में होके बैठा है दशम भाव में, रुचक योग बना रहा है। दशम भाव में बुध बैठा है जो इस बात का संकेत दे रहा है जातक बहुत अच्छा व्यापारी होगा। साथ ही लग्नेश मंगल एक दो तीन चार अपने ही भाव को देख रहा है, जो व्यापार के लिए बड़ा ही उत्तम पोजीशन है। यहाँ लग्नेश मंगल का केंद्र में उच्चस्थ होकर बैठना रुचक योग बनाता है। भाग्येश का नव जो दशमेश और लाभेश भाग का भाग्य भाव में बैठकर अपने ही लाभ भाव को देखना इस बात का संकेत देता है कि जातक जो है को भाग्य का पूरा साथ रहेगा। उसका लग्नेश उचका होकर केंद्र में बैठा है और उसकी बुध के संग युति है, दशम भाव का संबंध बुध से बना है। जातक की सोच काफी ऐसी है कि वो बड़ी तेजी से निर्णय ले लेता है, क्योंकि लगन में चर राशि है, मेष राशि जो है, जैसे मेष, कर्क, तुला, मकर, ये सब राशियां चर राशि कहलाती हैं। और जो चर राशि के जातक होते हैं उनकी सोच बड़ी तेजी से निर्णय लेते हैं। अचानक ही कभी कोई जोखिम लेना है तो मेष लगन के वाले जातक बड़े महत्वपूर्ण होते हैं, इसमें वो जोखिम लेने का बिल्कुल साहस रखते हैं। यहाँ तो मेष लगन में मेष राशि में राहु भी बैठ गया, मेष राशि का राहु जातक को लाइफ में काफी सफलता दिलाता है। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि इस पूरी कुंडली में ये देखने के लिए कि जातक व्यापार व business करेगा कि नहीं करेगा, तो सबसे पहले तो हमने देखा इसका धनभाव, धनभाव का स्वामी लाभ भाव में बैठा, लाभ भाव के स्वामी ने धनेश शुक्र को दृष्टि दी, लाभ भाव को दृष्टि दी, पंचमेश को दृष्टि दी, चतुर्थेश को दृष्टि दी, भाग्येश जाके धन भाव में बैठा और उसने आपके दशम भाव को दृष्टि दी। तो इस प्रकार अगर हमें किसी जातक की कुंडली में देखना है, जैसे हमने इस मेष लगन की कुंडली में देखा, तो मेष लगन की कुंडली में अगर हम देखना चाहते हैं कि व्यापार का या business का क्या योग है, तो हम मेष लगन में पहले तो धनेश शुक्र की पोजीशन देखेंगे, उसके बाद लाभेश शनि की पोजीशन देखेंगे और भाग्येश गुरु की पोजीशन देखेंगे और लग्नेश मंगल की पोजीशन देखेंगे और साथ ही कुंडली में बुध की पोजीशन देखेंगे। तो आप देखिए इन सारे मापदंडों पर ये कुंडली खरी उतर रही है कि लग्ने दशम भाव में और बुध दशमस्थ हो तो जातक व्यापारी होता है। ये दोनों ही योग इस कुंडली में घटित हुए हैं। भाग्येश भोगेश गुरु का द्वितीय भाव में बैठकर दशम भाव को देखना भी कार्य क्षेत्र में सफलता व उन्नति का परिचायक है। लाभेश शनि भाग्य भवन में बैठकर लाभ स्थान को देखता है तो धनेश शुक्र चतुर्थेश चंद्रमा व पंचमेश सूर्य के साथ लाभ स्थान में है। लग्नेश मंगल का उच्चस्थ होकर केंद्र स्थान में बैठना रोचक योग बनाता है और दशमेश और एकादश का नवस्थ होकर होना भी कार्य क्षेत्र में भाग्य की सहायता से अधिक लाभ का संकेत देता है। तो इस प्रकार हमने आज ये देखा कि मेष लगन का अगर जातक कोई व्यापार करना चाहता है तो अपनी कुंडली में देखे कि उसकी कुंडली में धनभाव की पोजीशन कैसी है। जैसे अगर आपका मेष लगन है, अगर आपका धनेश शुक्र यहाँ पे बैठा है तो भी आप business कर सकते हैं, क्योंकि धनेश अपने ही भाव को देखेगा।
इसके अलावा ये भी हो सकता है कि आपका धनेश शुक्र तो यहाँ पे बैठा हो और आपका लाभेश शनि यहाँ पे बैठा हो, यानी धनेश और लाभेश का राशि परिवर्तन वो भी उत्तम है। आपका यहाँ पे जैसे लाभेश यहाँ बैठ गया ये भी उत्तम है, आपका धनेश शुक्र यहाँ बैठ जाए वो भी उत्तम है, आपका लाभेश शनि यहाँ बैठ जाए वो भी उत्तम है। यानी केंद्र में या त्रिकोण में, केंद्र या त्रिकोण में आपके लाभेश या धनेश की स्थिति बहुत उत्तम कहलाती है। साथ ही उनका आपस में दृष्टि संबंध या अपने भावों को देखना भी बहुत उत्तम है। बस इसमें ध्यान रखने की वाली बात है कि कोशिश कीजिए कि अगर आपकी कुंडली में आपके लगन का संबंध छठे, आठवें, बारहवें से बनता है तो आप व्यापार करने से थोड़ा बचें, क्योंकि रीजन क्या होता है कि ये तो है छठा भाव ऋण रोग शत्रु का, आठवां भाव है विपत्तियों का और छठा भाव है खर्चों का, नुकसान का। तो अगर आपका लगन का स्वामी वहां चला जाता है तो आपकी लाइफ में प्रॉब्लम बहुत आएंगी। और जो और व्यापार करने के लिए जरूरी है कि लाइफ में जितने कम ग्रह हमारे छठे, आठवें, बारहवें भाव में होंगे हमारा व्यापार उतना अच्छा चलेगा, क्योंकि जब छठे, आठवें, बारहवें भाव व्यापार छठे, आठवें व बारहवें भाव में ग्रह ही नहीं होंगे तो ऐसे ग्रह की दशा व अंतर्दशा भी नहीं आएगी, तो हमारा business सही चलेगा। तो ये बहुत उत्तम योग है कि अगर आप किसी की कुंडली में business का योग देखो तो क्लियर देखो कि पहले छठे भाव में या आठवें भाव में या बारहवें भाव में कोई ग्रह बैठा है। और अगर कोई ग्रह बैठा है तो अगर वो ग्रह अपनी मित्र की राशि में बैठा हुआ है या वो ग्रह अपनी स्वराशि का बैठा है या उच्च का रुख कर बैठा है तो कोई टेंशन नहीं है, तो ऐसी स्थिति में ग्रह नुकसान नहीं करेगा। और कई बार ऐसा भी हो जाता है कि ग्रह जो है विपरीत राजयोग भी बना रहा हो, जैसे अष्टम का स्वामी द्वादश में चला गया हो, द्वादश का स्वामी छठे में चला गया हो, तो ऐसा अगर ग्रह विपरीत राजयोग बना रहा है तो भी जातक जो है व्यापार कर सकता है। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आपसे प्रार्थना है कि अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया से शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।